एक ही दिन में 150 लोगों से ज्यादा का आंकड़ा पार कर चुके शहर इंदौर में शिवराज सिंह चौहान के प्रशासनिक कौशल को क्वारंटाइन कर दिया है। हालात रोज भयानक से भयावह होते जा रहे हैं और अब तो बेकाबू हो चुके हैं। सबसे पहले सुनिए शिवराज सिंह की तैयारी और उनका इंतजाम क्या है। भीलवाड़ा में 23 लाख स्क्रीनिंग, जयपुर में हुई है 12 लाख स्क्रीनिंग, मुंबई में 8 लाख स्क्रीनिंग हुई है और इंदौर में स्क्रीनिंग हुई है 2.5 लाख। मात्र एक पूरा शहर कोरोना के कारखाने में बदल चुका है। इंदौर के चप्पे चप्पे पर दहशत पसरी हुई है, लॉकडाउन जारी है, पूरा शहर सील है, लेकिन जांच के नाम पर सरकार बुरी तरह से फेल हो चुकी है।
बार बार हम मुख्यमंत्री जी से अनुरोध कर रहे हैं कि आप अपना हेडक्वार्टर इंदौर बनाएं, पर क्या पता वो ऐसा क्यों नहीं कर रहे हैं। पर साथ ही साथ ये भी जरूर है कि इंदौर की 40 लाख लोगों को हम मुख्यमंत्री के भरोसे मौत के मुंह में नहीं डाल सकते। इंदौर के परिवार का होने के नाते मेरा अपना इंदौर है, इसलिए मैं देश के प्रधानमंत्री से आग्रह करता हूं कि इस पूरी सिचुएशन को आप हैंडल करें, देश की सरकार हैंडल करें।
इंदौर में क्वारंटाइन एरिया की संख्या 125 है, जिसमें से केवल फीसदी लोगों की स्क्रीनिंग हो पाई है। भीलवाड़ा में 3 दिन से केवल एक कोरोना संक्रमित बचा हुआ है। पूरे केरल में 24 घंटों में केवल एक नया संक्रमण सामने आया और इंदौर में 26 घंटों में ही कोरोना एक सौ बावन निगेटिव कोरोना संक्रमित सामने आए। इंदौर में कुल मामले 700 तक पहुंच चुके हैं, मौतों का मामला उनतालीस पर, लेकिन सरकार जांच और ट्रेनिंग के मामले में फिसड्डी बनी हुई है।
मध्य प्रदेश में इस बात में कोई संदेह नहीं है, देरी हुई क्योंकि पहले कोई व्यवस्था ही नहीं थी, इंतजाम ही नहीं किए गए। अब हम तेजी से टेस्ट कर रहे हैं, प्रति 10 लाख की जनसंख्या पे इंदौर में 2100 टेस्ट हो रहे हैं, ये संख्या और बढ़ाएंगे। मुझे चिंता इस बात की नहीं कि पॉजिटिव ज्यादा आ रहे हैं, क्योंकि एक एक पॉजिटिव को हम ढूंढना चाहते हैं।